जैहिएं सातीओ सब्सक्राइब जरूर कर लें और चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर जरूर देखें ठीक है आपको बैल आइकन को बटन दबाना है ताकि इंफर्मिशन आप तक महुंचे साथ ही वाट्सप नमर दिया है तो कोई भी डाउट हो तो किलियर कर सकते दोस्तों आज हम पढ़ने वाल इसके बारे में संगठन के बारे में हम पढ़ेंगे यूनिएप का गठन हुआ था सन्युक्राष्ट महासावा की स्वीडन स्टाक होम में मानव परियावरन पर हुई कांफरेंस 1972 के परिणाम स्वरूप इसका गठन हुआ था अब यहां से एक क्वेस्चन आपका बनता है कि यूनिएप का गठन कब हुआ था तो यह हुआ था 1972 में हुआ था ठीक है तो यह चीज़ आपको याद रखनी है 1972 में यूनिएप का गठन हुआ था दूसरा क्वेस्चन आपका बन जाता है इसका मुख्याल है कहां पर है यूनिय अपका तो यह है नेरो भी केन्या में ठीक है दो कोईस्चन यहां से आपके किलियर होंगे परियावरणी की प्रवंदन के लिए अंतर राष्टे रूप रिखाओं की निर्माल है तो इसका गठन किया गया है किस लिए किया गया है परियावरन ये कारिक्रम और संगटनों की प्रबंदन के लिए अंतराश्टी रूप रिखाओं के निर्मान के लिए इसका गठन किया गया काई का यूनियप का उधारण के लिए 1988 में जलवायू परिवर्तन पर अंतराश्टी पैनल IPCC का गठन 200 मौसम विग्यान संगटन WMO और यूनियप ने मिलकर किया था तीक है सभी को याद रख लेना है आप से पूछा जाएगा कि जलवायू परिवर्तन पर अंतराश्टी पैनल IPCC का गठन कब हुआ था तो आपका फिर उत्तर होगा 1988 में ठीक है इसी तरह बैस्विक परियावरन सुभीदा की किरियान वेन एजेंसियों में यूने भी एक है यह एक एक्षिक सन्युक तराश्ट परियावरनी फंडवी है जो बिभिन परियावरन पर योजना को आर्थिक सहायता पिरदान करता है जी हाँ दोस्तों एक चीज तीन क्वेस चोथा क्वेस्चन आपका यहां से बनेगा परियावरन से संबंदित प्रियासों के लिए संस्ता द्वारा गिलोबल पांसो प्रुसकार बर्स 1987 में इस्तापित किया था आपसे पूचा जाएगा कि गिलोबल पांसो प्रुसकार के इस छेत्र में दिया जाता है तो को याद रख लेना है हर साल पांच जून को मनाया जाने वाला विस्तो परियावरन दिवस यूनियप की ही पहल है अब यह चीज आपको याद रखनी है कि पांच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है विस्तो परियावरन दिवस मनाया जाता है सभी को याद है ठीक है लेकिन एक किसके द्वारा शुरू किया गया था तो ये उनियप के द्वारा शुरू किया गया था जिसका मुख्याले नेरोवी में है ठीक है जिसका निरना इस्टाक हॉम संबिलन 1972 में ही ले लिया गया था ठीक है परियावरन विस्टु परियावरन दिवस का जो निरना लिया गया कि विस्तु परियाबन दिवस 5 जून को मनाया जाएगा इसका नरणय ले लिया गया था स्टाखॉम संबिलन 1972 में अब आप से पूचा जाएगा स्टाखॉम संबिलन कब हुआ था तब आपका उत्तर होने चाहिए 1972 में और स्टाखॉम संबिलन में एन एन ले लिया गया कि पांच जून को हर्वर्ड विस्तो परियावन दिवस मनाया जाएगा लेकिन आप से पूचा जाएगा कि पहला विस्तो परियावन दिवस कम मनाया गया तो उनीस सो चोहतर से पहला जो है विस्तो परियावन दिवस मनाया जाने लगा इतने क्वेस्ट यहां से आपके किडियर हो जाते हैं दोस्तों IUCN IUCN मतलब International Union for Conservation of Nature ठीक है IUCN विस्तु का सबसे पुराना एवं सबसे बड़ा बैस्विक परियावणा नेटबर्क है जिसकी स्थापना October 1948 में हुई थी अब आप से पूछा जाएगा कि IUCN का गठन कब हुआ था स्थापना कब हुई थी तो October 1948 में हुई थी नोट्स करते जाना आपको यह जो नोट्स हैं हमारे टेलिग्राम ग्रोप में मिलेंगे टेलिग्राम ग्रोप में जुड़ने के लिए आपको टेलिग्राम एप डाउनलोड करना है उसमें सर्च करना है IAS study track or join हो जाना है ठीक है एह वर्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से भी जाना जाता है कौनसा जो IUCN है इसे वर्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से भी जाना जाता था इसका मुख्याला ग्लांड स्विट जलेंड में है अब आपसे पूछा जाएगा दोस्तो कि IUCN का मुख्याला कहां पर है तो ग्लांड स्विट जलेंड में आपका उत्तर होना चाहिए इसकी स्थापना अक्टूबर 1945 में हुई थी ठीक है इसे वर्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से भी जाना जाता है ठीक है और जो कहां पर जिनेवा की निकट है IUCN में सरकारी संग्टन और गेर सरकारी संग्टन दोनों सदस्थ होते हैं ठीक है तो इतने क्वेशन यहां से आपके किलियर होते हैं अंगला देख लेते हैं IUCN का मिसन इबं द्रश्टी कोण इसका मिसन क्या है IUCN परियावरन एवं बेकास से जड़ी अधिकान स्चनोतियों के लिए बेवहर एक समाधान विक्सित करने का प्रयास करता है एव एग्यानिक सोत का समर्थन भी करता है IUCN पूरे बिस्व में फिल्ड प्रोजेक्टों का प्रबंदन करता है तथा सरकारी गेर सरकारी सन्युक्त राष्ट बिभिन कमपनियों एवं इस्थानिय समुदायों को ये जोट करता है ताकि नीतियों एवं कानुनों का किरियान वेन अच्छी तरह से हो सके पूरे बिस्व में फिल्ड बिभिन समाजों को प्रभावित करना तथा उनकी मदद करना जिससे भी जयो बिभित्ता का सन्रक्षन कर सुनिश्चित कर सके कि किसी भी प्राकरतिक संसाधन का इस्तिमाल पूर्णत नियाय संगत और संपोष्णिय हो कोई बी संसता है कोई प्राकरतिक और संसाधन का जो दोहन करते हैं इस्तिमाल करते हैं प्राकरतिक चेत्रों को नस्त होने से बचाना ही IUCN का मुखकार है अब आप से पूछा जाएगा कि निम्नमे से बताईए IUCN का मुखकार क्या है तब आपका उत्तर होने चाहिए कि जेव विवित्ता का सर्रक्षन पौदो एबंपस्वों को लुप्त होने से रोकना प्राकरतिक छेत्रों को नश्ट होने से बचाना यही क्या है IUCN का मुखकार माना जाता है नोट्स करते जाना जहां जहां भी जो कॉस्चन हम बता रहे हैं कि इस प्रकार की कॉस्चन बन सकते हैं तो आप नोट्स जरूर करें इसलिए संकट ग्रस जिव जन्तियों की एक सूची जारी करता है जिसी रेड डाटा बोक आपने हमेशा पड़ा होगा रेड डाटा बोक सुना होगा रेड डाटा बोक कौन जारू करता है IUCN सही है है ना संकट ग्रस जिव जन्तियों की जो सूची जारी करता है वो कौन करता है इस प्रकार से क्वेस्टन आएगा तब आपका उत्तर होगा रेड डाटा बोक ठीक है आई यू सी एन जववित्त संदक्षन के अलवा चार अन्न छेत्नों पर भी कार करता है जलबायू परिवर्तन क्लाइमेंट चेंज ठीक है अजीबिका संपोष्णी राउर्जा हर्त जो है अर्त विवस्ता इन पर जो है ये कार करता है आई यू सी एन सन्युक्तराष्ट महासवा का परवेक्षक दरजा जो है प्राप्त एक मातर अंतर राष्टी संगठन है आप से पूछा जाएगा कि सन्युक्तराष्ट महासवा का एक मातर अंतर राष्टी संगठन कौन सा है जिसे परवेक्षक दरजा प्राप्त है तब आपका उत्तर होगा IUCN ठीक है इस प्रकार से कई प्रश्ण आपके बनेंगे IUCN से जो पर्यावरण जो अब इत्ता से संबंदित मुद्दों को देखता है इस तरह है IUCN संयुक्त राष्ट का अंग नहीं है इसे परवेक्षक का दर्जा प्राप्त ठीक है अंगला क्वेस् फंड जिसे WWF भी कहा जाता है अब आपसे पूचा जाएगा WWF का फुल फाम क्या है तब आपको बताना है वर्ड विल्ड लाइव फंड ठीक है यह सबी लोगों को देख लेना है तो वर्ड बाइड बल्ड बाइड फंड फंड फार नेचर एक अंतराज्ट यह गयर सरकार परियावरन के सन्रक्शन सोद एवं पुनाहि स्थापन के लिए कार करता है पहले इसका नाम था वर्ड वाइड फंड क्या रलड वाइड पंड उठ जो यूनाइटिद इस्टेटस इस्टेटस एवं कंौनादा में अभी भी इसका अधिकारिक नाम है ठीक है हाँ एह विस इसमें करीब 1300 संग्ठन एवाँ पर्यावरण से जोड़ी प्रेजिक्टों पर काम कर रहे हैं अब आप से अगर पूचा जाएगा कि विस्तु का सबसे बड़ा सुतंत्र जो है संग्ठन कौन सा है सुतंत्र पर्यावरण संग्ठन से संबंद जो संग्ठन वो कौन सा है तब आपका उत्तर होगा क्या होगा डबलू डबलू एप है ना यह एक प्रकार का दान है जिसका 60 प्रतिसात हिस्ता निजीब एक्तिगत सोक्षिक दान की रूपे आता है इस फंड की 45 प्रतिसाता उनाइट एट्सिस्ट उनाइट किंग्डम तथा नीडर लेंड से आती है बात चीज भी आपको याद रख लेनी है और जो इसका फंड आता है डबलू डबलू एप का वो 60 प्रतिसात हिस्ता आता है युनाइट एट से युनाइट केंग्डम और नीडर लेंड से हैना डबलू डबलू एप का लक्ष क्या है तो हमारे परियावरण को नश्ट होने से र अन जली पारिष्टित की तंत्र महासागर एवं तठ सामल है अनमुद्दों में बिलुप्त प्रयाय प्रजातियों प्रद्यूसर एवं जलबायू परिवरतन पर भी ध्यान देता है जलबायू परिवरतन की बात आई है दोस्तों तो यह क्वेस्चन वर मैं आपको बता द देता हूं कि जो 2019 का ओक्सपोर्ट डिक्सिनरी ने वर्ड आफ दा इयर चुना है वो चुना है के लाइमेंट एमर्जेंसी को ठीक है सभी लोगों को यह चीज याद रखनी है एस संग्ठन 11 सितंबर 1961 में सुड़जर लेंड के मोर्सेज में एक धरमार्त ट्रस्ट के ठीक है अब आप से पूछा जाएगा यहां से कॉस्चन की बर्ड वाइड फंड जो है इसका गठन कब हुआ था तब आपका उत्तर होगा 11 सितंबर 1961 को हुआ था कहां पर हुआ था सुड़जर लेंड के मोर्सेज में एक धरमार्त ट्रस्ट के रूप में हुआ था ठीक है यह है जूलियन हकसले एबा मैक्स निकोलन्स की कोशिस 39 ने 30 साल के अनुगाओ के साथ प्रगती सील बोध्यक लोगों को वड़े व्यापारिक रूचियों के साथ राजनेतेक तथा आर्थिक योजनाओ के द्वारा जोडने का प्रयास किया कैनेडियन फंडे के लिए कनाडा के टोरंटों में भी इसका एक हैड ऑफिस है इसकी इस्थापना दस्ताविज में संग्टन ने अपना बास्तविक लक्ष इस तरह हुल्लेकित किया विस्ट्ट के जिव जन्तू, पेड़ पौधे, बन इस्तलाकिरतियां, जल मिट्टी ए एवं खोज परचार समनबय एवं प्रयास अन्य एक्चुक पार्टियों के साथ सहयोग तथा अन्य उपयोग तो पायों द्वारा किया जाएगा, बिचले कुछ बर्सों में संग्टन ने पूरे विस्ट्ट में कारयाले खोल लिये हैं, एवं कार प्रारंब कर दिया इसकी कार अन्य चेत्रों जैसे जयो बिवित्ता हैना संरक्षान प्राकरतिक संसादनों का सतत इस्तेमाल तता प्रदूसर एवं बरबादी से होने वाली खपत में कमी लाना आदी की तरफ इसका बढ़ता गया, 1986 में संग्ठन का नाम बदल कर रख दिया गया, वर्ड फंड फॉर कार कर रहा है, तो दोस्तों आपको याद रख लेना है कि वर्ड डबलु डबलु एफ का जो नाम बदल कर कब नाम चेंज किया गया, या कब नाम बदला गया, तो 1986 में किया गया, ठीक है, लेकिन जो आरंबेक नाम रखा गया, वो डबलु डबलु एफ ही रखा गया, और बरतमान में जो नाम है World Fund for Nature है, सबी को याद रख लेना है, अंगला देख लेते हैं विस्तु बेंक समूह की परियावरन रन नीती 2012-2022, ठीक है, विस्तु बेंक समूह की परियावरन रन नीती हम देख लेते हैं, एक महत्वा कांची कारी योजना है, जो बेकास सील देशों म हैं इस परियावरन रणनीती में विस्तु बैंक के साथ साथ अंतराश्टिय बित्त निगम और जो है एम आई जी ए जैसी बड़ी संस्थाओं का महत्पून योगदान है ब्यापक बिचार बिमर्स पर आधारत विस्तु के तेज सो बैंक समूह के इतिधारकों के साथ है योजना बिस्तु में सभी के लिए स्वक्ष हरे और पिर्ती रोदक चमता वाले परियावरन की परिकल्पना पर जो है कार कर रही है अब आप से पूछा जाएगा कि जो बिस्तु बैंक समूह परियावरन मीती है एक किस पर कार क सभी के लिए स्वक्ष हरे भरे और पिर्ती रोदक चमता वाले परियावरन की परिकल्पना पर तीक है इनका मानना है कि बिकास देशों को गरीबी निवारन और जीबन का एक उचेत इस्तर प्राप्त करने के लिए तीबर बिकास की आवस सकता है लेकिन जब तक इनका बिक चीजे हमें याद रख लिनी है कार योजना मुक्त तीन बातों पर सकेंद्रित है हरा स्वक्ष और पिर्ती रोदक चमता जी हां दोस्तों यहां से आपका एक क्वेस्चन पूछा जाएगा कि विस्ट बैंक समूई की जो परियावरन रणन नीती है यह जो है किस पर आधार करतिक संसादनों जिसमें सागर भूमी और बन सामिल है का संपोष्णिय रूप से संरक्षण और प्रबंदन करती हुए आजीविका एवं खाद सुरक्षा को सुनिश्चित करता है इसमें जयववयुत्ता को बनाय रखते हुए मिर्दा संरक्षण और समुद्री परितंत् सुर्चित को कम करने स्वक्ष बायू स्वक्ष एवं जल इवं स्वक्ष सागरिय परितंत्रा प्रदान करने से है इसका स्वक्ष का मतलब हर तरफ जो है स्वक्षता का बातावण वना रखना चाहे वह स्वास्त हो चाहे जीवन को सुनिश्चित करने के लिए हो चाहे प्र दूशन मुक्त बातावरान जलबायू अनुकूल किर्सी स्वक्ष उर्जा और सतत सहरी बिकास के लक्ष को आसानी से प्राप्त किया जा सके इसका प्रमुक उद्देश माना जाएगा पृतिरोधक चम्ता की बारे में देखेंगे पृतिरोधक चम्ता का आसे जलबायू परि जलबायू आप्ता के कम से कम होती है विस्तु बैंक समूब्विष देशों को उनके बहित्तर-प्रबंदन आपदा-प्रबंदन और जलबायू अनुकूल किर्सी के लिए बित्तिय सहायता और जोकें बीमा प्रदान करता है ठीक है अभी आपको पता होगा कि बंगलादेश ने तटिय छेत्रों को प्लास्टिक मुक्त करने की जो है योजना बनाई है सभी लोगों को पता होगा बर्तमेन में करेंट का प्रस्न है कि बंगलादेश ने अपने तटिय चेत्रों को प्लास्टिक मुक्त करने की एक पहल चल पड़ी है सभी राज सभी चेत्रों में ये पहल चल रही है तो इस तरह विस्वेंग की पर्यावरणी रणनीती राष्टों को अपने विकास के साथ साथ भविस्व के पर्यावरणी संकुटों की पिरती भी सुद्रन बन स्थानों को सरक्षित करने के लिए समर्पित एक संस्था बन जीव सरक्षण सोसाइटी है इस कार को पूरा करने के लिए बिज्ञान सरक्षण कार और सिक्षा को बड़ावा देती है ठीक है इसे लोगों की प्रिकृति के प्रिति मनोबृति और बिवहार में बदलावाता है और वे इस महत्त को समझने लगते हैं कि प्रत्वी पर जीवन के लिए बन जीवों और मनुस्ट के बीच सामन जस्त का होना अनिवार है तो जो बनन जीव सामन हैं WCS है वो क्या कर रहा है इब यस्तर पर बन जीवों और बनन जीवों और बन इस्तानों को संरक्षित करने के लिए जो है कौन सी संस्ता समर्पर्थ है तब आपका उत्तर होगा WCS ठीक है याद रख लिएना है WCS के बारे में बनने जी उसनलक्षन सोट्राइटी का जो मुख लक्ष है उन 15 छेत्रों को प्रात्मिकता देना जो विस्त के 50 से 50 प्रितिसा स्यदिक ग्योवित तधारन करते हैं इसके लिए WCS ने एक 2020 रणन नीती भी बनाई है याद रख लेना WCS विज्ञान का उपियोग कर इस प्राकरतिक विस्त को समझने का प्रयास करता है उसके इस ज्ञान का उपियोग नीती निर्माता समुदा है और लाखों लोग बनने जी उसनलक्षन के लिए उचित कदम उठाने में करते हैं WCS इंडिया कारिकरम देख लेते सभी भारती कानूनों को ध्यान में रखती हुए भारत के बनने जीवों और इस्तलों को सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश से बनने जीवों संरक्षन सोसाइटी इंडिया कारिकरम चलाया गया आप से पूछा जाएगा बनने जीवों की बनने जीवों, इस्थलों को सुरक्षा परदान करने परदान करने के लिए इस कारिक्राम का उद्धे सरकारी और गेर सरकारी सहयोगीयों की सम्मलेत प्रयासों से बागहों या अन्न बन जीवों पर सोध छमता नर्माण और प्रभावी इस्तान आधारिस सलेक्षन प्रदान करना है इसके अलाबा यह स्थानिय समुदायों की सहयोग से माना उपसु संगर्स को कम करने का प्रयास भी करता है इस्तानी ग्राम मीड आकलन जववित्ता अधिनियम 2002 के तहट पूरे भारत में ग्राम परिस्दों के लिए पीपल्स जवविद्ता रजिस्टर को अनिवार कर दिया गया ठीक है तो एचीज यहां पर हमें याद रख लेनी है भारत इस्थानी आकलन PBR की तयारी के लिए एक तरीका प्रदान करता है सन्युक्त राष्ट परियावरन कारिकरम UNP सन्युक्त राष्ट की परियावरन कुछ जो महत्पून महत्पून फैक्ट जो आ सकते हैं उनके बारे में देख लेते हैं सन्युक्त राष्ट परियावरन कारिकरम UNEP सन्युक्त राष्ट की परियावरन मामलों पर प्रमुक एजेंसी है इसका गठन महासावा की 1972 की इस्टाकॉम सम्मेलन में जो है मानव परियावरन कामफरेंस में हुआ इसके स्थापना दिवस 5 जून को आपसे पूछा जाएगा कि इसकी स्थापना दिवस 5 जून को रूप में हम मनाते हैं और इसकी शुरुआत होई 24 से और 1972 में इस क्या हो गया 24-25 मनाय जाने के लिए घोशना हो गई और 1974 से 25-25 मनाय जाने लगा IUCN विसको सबसे पुराना एवम बड़ा वैस्विक परियावरान एवम प्रिकृति सर्रक्षन का नेटवर्क इसका मुख्याल है गिलांडा स्विट जलेंड में है इसकी द्वारा रेड डाटा बुक का प्रिकासन कि आप से पूचा जाएगा रेड डाटा बुक का प्रिकास में ठीक है तो आपको याद रख लिना है लुप्त। प्रहेभ प्रजात्यों कि इसनरक्षर हेतु कौन सा संक्टन कार कर रहा है सब्सक्रलिण स्कार में ऐनका इसन कर रहा है इसे उन्फिट स bogically में बायरे हैण संबस्तार्ष जासे में ढेर यहाँ से पूछे जाएंगे जहां पर परयावरण पूछा जाता है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है बेल आइकन को सभी लोगों को दबाना है फेस्बुक पेस से जड़ने के लिए आपको IAS study trick सर्च करना है और साथ यो आप हमारे टेलिग्राम ग्रुप से अबस जड़ना है टेलिग्राम ग्रुप से जड़ने के लिए आपको सर्च करना है IAS study trick और जोइन हो जाना है सामको साड़े छे बज़े आपकी परियाबरानों बालबेकास की कक्चा होती है लाइब क्लास तो वो जरूर देखें हिंदी की कक्चा नौ बज़े होती है तो सभी लोग इसको देखेंगे आज के वीडियो के लिए वस इतना ही जैहिन